स्टीपन हॉकिंग्स 21 साल की उम्र में जब आप और हम कॉलेज की लाइप इंजॉय करते हैं तब हैं एक मोटर निवरान नमक बिमारी का शामना करना पड़ा ये बिमारी दोस्तों इतनी जादा खतरनाक थी कि डॉक्टर को दिखाने के बाद डॉक्टर ने यहां तक कह दिया था कि मुस्किल से एक और दो शाल ही जीवित रह पाएंगे इस बात घबराते नहीं हैं एक के बाद एक लगातार उनके सारे अंग काम करना बंद कर देते हैं और उनके बाटी के पूरे हिस्से काम करने बंद कर देते सिर्फ उनके मस्तिस्क का हिस्सा काम कर रहा था उन लगातार परिसानियों से जूज रहते इस सम में उन्होंने एक सारी की सारी चीज़ को दी लेकिन एक चीज़ उनके पास बसी होसला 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 और इस होसले के दम पर वो लगातार मुसीबत की सिरी को चड़ते चले गए और दुनिया में उन्होंने साइंस के उपर ऐसी The Brief History of Time एक ऐसी किताब लिग दी कि इस किताब का पूरी दुनिया ल बहुत बढ़ा अपना योगदान दिया तो इसमें एक बात निकल कराती है कि इसान के अंदर अगर कुछ कर गुजरने की सकती हो तो दुनिया की कोई तक उसे रोक नहीं सकती यह एक्जमपल दिया हम सब को स्टीपन हॉकिंग ने इस स्टीपन हॉकिंग की स्टोरी में कई इंटरनेट के अंदर परता मुझे बहुत लग्चा है नभी फिष्टी और टाइम उनके किताब यह किताब यह किताब शाइन्स की एक ऐसी किताब है जिसकी पूरी दुनिया लोहा मनती है और इस्टीपन हॉकिंग ने हम सब को बताया कि हम सब के अंदर एक स्टॉंग नहीं रोख सकती यह थे दुनिया के नंबर वन बैग्याने के स्टीपन होकिंग कानी कभी दोस्तों इंटरनेट पर आपको बहुत मजाएगा स्टीपन होकिंग कानी सुनकर पढ़कर और सबसे बड़ी बाद इसमें हमें इतना कुछ सीखने को है कि जिस इंसान के पास ना ह बॉडी का कोई हिस्सा काम नहीं कर रहा सिर्फ इतना हिश्चा काम कर रहा उपर का इतना हिश्चा काम कर रहा और इस हिस्से पर उन्हें ने दुनिया के इसी किताबे शायंस के लिग दी कि बता रहा हूं कि दुनिया पुरा लोह मांते हों मेद करता हूं दोस्तों यह है आ पाके आला के गए जाहिंद